नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक बेहद महत्वपूर्ण कैंडलस्टिक पैटर्न के बारे में, जिसका नाम है Morning Star. ये पैटर्न आपको मार्केट में आने वाले बदलाव को पहचानने और सही समय पर ट्रेड में एंट्री लेने में मदद करता है। तो चलिए शुरू करते हैं। Morning Star कैंडल क्या है? Morning Star candlestick pattern एक बॉटम रिवर्सल पैटर्न है जो अक्सर डाउन ट्रेंड के अंत में बनता है। ये तीन कैंडल्स से मिलकर बनता है। पहली कैंडल एक बड़ी बेरिश कैंडल होती है जो ये दिखाती है कि मार्केट में सेलर्स का कंट्रोल है। दूसरी कैंडल एक छोटी डोजी या स्पिनिंग टॉप होती है जो मार्केट में अनिश्चितता का संकेत देती है। तीसरी कैंडल एक बड़ी बुलिश कैंडल होती है जो ये दिखाती है कि अब बायर्स ने कंट्रोल हासिल कर लिया है और मार्केट ऊपर जा सकता है। जब ये तीनों कैंडल्स एक साथ बनती हैं तो ये संकेत होता है कि डाउन ट्रेंड खत्म हो सकता है और अप ट्रेंड शुरू हो सकता है। अब हम बात करेंगे कि जब मार्केट में Morning Star candlestick का फॉर्मेशन होता है तो उस कैंडल स्टिक के फॉर्मेशन होने के कारण बायर्स और सेलर्स की साइकोलॉजी पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो आइए इसको बेसिक से समझते हैं। मार्केट में डाउन ट्रेंड के दौरान पहली कैंडल, जब पहली बड़ी बेरिश कैंडल बनती है तो सेलर्स को यकीन होता है कि डाउन ट्रेंड जारी रहेगा और वे अपने पोजीशन में बने रहते हैं। बायर्स इस समय कमजोर होते हैं और इंतजार कर रहे होते हैं कि मार्केट कहां तक गिर सकता है, और बायर्स यहां पर एक उचित जगह का इंतजार कर रहे होते हैं ताकि वे लोग अपना पोजीशन बाइंग में बना सके। दूसरी कैंडल, जब दूसरी छोटी कैंडल डोजी या स्पिनिंग टॉप बनती है तो मार्केट में अनिश्चितता आती है। सेलर्स और बायर्स दोनों कंफ्यूज हो जाते हैं कि आगे मार्केट में क्या होगा। तो आइए डोजी कैंडल के फॉर्मेशन के पीछे का रीजन क्या होता है इसको समझते हैं। जब प्राइस इस पॉइंट पे होती है तो बायर्स प्राइस को ऊपर ले जाने की कोशिश करते हैं। वे चाहते हैं कि प्राइस ऊपर जाए ताकि उन्हें फायदा हो सके। इस समय कैंडल ऊपर की ओर बढ़ती है, जिसके कारण कैंडल के ऊपरी शैडो बनता है। बायर्स के प्रयास के बाद सेलर्स अपनी पोजीशन को मजबूत करने की कोशिश करते हैं। वे प्राइस को नीचे ले जाने का प्रयास करते हैं ताकि वे भी अपने ट्रेड से लाभ कमा सकें। इस समय कैंडल नीचे की ओर बढ़ती है, जिसके चलते इसका निचला शैडो बनता है। जब बायर्स और सेलर्स दोनों की ताकत लगभग बराबर होती है तो प्राइस उसी स्थान पर वापस आ जाती है जहां से यह शुरू हुई थी। इस स्थिति में कैंडल का बॉडी लगभग नहीं होता है और इसे डोजी कैंडल के रूप में देखा जाता है। यह मार्केट में अनिश्चितता को दर्शाता है, जहां न तो बायर्स और न ही सेलर्स पूरी तरह से नियंत्रण में होते हैं।
तीसरी कैंडल। तीसरी बड़ी बुलिश कैंडल यह दिखाती है कि बायर्स ने market में पूरा कंट्रोल हासिल कर लिया है। इस समय सेलर्स पैनिक में आकर अपनी पोजीशन को बंद करते हैं, जिससे market और ऊपर चला जाता है। अब हम जानते हैं कि जब Morning Star कैंडल बनती है तो आपको कैसे ट्रेड लेना चाहिए। कॉन्फर्मेशन का इंतजार करें। तीसरी बुलिश कैंडल के बनने के बाद अगली कैंडल का इंतजार करें ताकि यह कंफर्म हो सके कि market में अपर ट्रेंड शुरू हो चुका है। एंट्री पॉइंट। जैसे ही कंफर्मेशन मिल जाए, आप तीसरी कैंडल के क्लोज के पास या अगली कैंडल के ओपन पर बाय पोजीशन बना सकते हैं। स्टॉप लॉस। हमेशा अपनी ट्रेड में स्टॉप लॉस लगाना न भूलें। इसे आप दूसरी कैंडल यानी डोजी कैंडल के नीचे या तीसरी कैंडल के लो के थोड़ा नीचे सेट कर सकते हैं। टारगेट। अपने टारगेट को पिछले रेजिस्टेंस लेवल या एक फिक्स्ड रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के आधार पर सेट कर सकते हैं, जैसे वन रेशियो टू या वन रेशियो थ्री। तो दोस्तों, ये था Morning Star candlestick pattern के बारे में विस्तार से जानकारी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आपको ऐसे ही और ट्रेडिंग रिलेटेड वीडियोस मिलते रहें।